हेलो फ्रेंड, jassi आपका स्वागत करती है knitting चैनल पे। तो आज हम बहुत सुंदर सा design बनाने वाले हैं बेबी वूल पे, और 10 नंबर पे हम इसको बनाएंगे। बहुत ही सुंदर design है। तो इसको हम सिक्स सिक्स फंदों में बनाएंगे, सिक्स सिक्स सिक्स, और एक एक फंदा आगे रखेंगे। design बहुत सुंदर है, इसको किसी भी प्रोजेक्ट में डालिए, लेडीज cardigan में, बच्चों के sweater में, जेंट्स sweater में, हर जगह ऑल पर्पज design है, हर जगह फिट होता है design. तो हम बेबी के लिए बना रहे हैं तो बड़ा सुंदर सा है और इसको बनाना भी बहुत आसान है, बिगिनर इसको बड़ी आसानी से बना सकते हैं। आठ सिलाई का design है, फिर आठ सिलाई में design चेंज होगा, डायरेक्शन चेंज हो जाएगी। और इसमें सबसे बड़ी बात है कि बैक साइड से पूरी उल्टी सिलाई आएगी। तो इस design को कैसे बनाना है, सिक्स और सिक्स और सिक्स, छः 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 फंदों में। तो हम थोड़ा सा design बनाएंगे, उसी को आप ध्यान से देखिए और आके बनाइए। तो इसकी जो फर्स्ट सिलाई है वो हम एक फंदा सीधा स्लिप कर लेंगे, थ्रेड करेंगे अपनी तरफ, और हम सिक्स फंदे उल्टे बुनेंगे। एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः। छः फंदे उल्टे बुनने के बाद हम छह फंदे ही, सिक्स फंदे ही सीधे बुनेंगे। दो, तीन, चार, पाँच और छः। छह फंदे हम फिर उल्टे बुनेंगे ऐसे, और एक फंदा हम सीधा बुनेंगे। ठीक है, बॉर्डर आप कोई भी बनाइए, हर बॉर्डर अच्छा लगेगा। इसके नीचे बॉर्डर के बहुत से design हमारे चैनल jassi knitting में है, आप सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, आपको पूरे design दिख जाएंगे। अब आते हैं इसकी सेकंड सिलाई और बैक साइड में। बैक साइड में सेकंड सिलाई हमने टोटल जितनी वे फंदे हैं वो उल्टे बुन के हुए कंप्लीट करने हैं। इसमें हमने कोई भी सीधा या उल्टा फंदा नहीं बनाना है। ये देखिए, हमने पूरी सिलाई उल्टी बुनी आपके सामने। अब आते हैं थर्ड सिलाई में। थर्ड सिलाई हम फर्स्ट और टू जैसी ही बनाएंगे सेम। तो थर्ड सिलाई हम फंदा स्लिप करेंगे, थ्रेड अपनी तरफ करेंगे और सिक्स फंदे फिर, क्योंकि सेम बनानी है फर्स्ट की तरह, तो सिक्स फंदे हम उल्टे बुनेंगे, सिक्स फंदे हम सीधे पे सीधे बुनेंगे छः ऐसे। फिर सिक्स फंदे उल्टे बुनेंगे तो हमारी थर्ड सिलाई कंप्लीट हो जाएगी और लास्ट फंदा हम सीधा बुनेंगे। सीधा बुने या उल्टा बुने, चेन बनानी है मेन मकसद। अब है हमारी थर्ड सिलाई कंप्लीट होगी। अब आते हैं फोर्थ सिलाई में, पूरी उल्टी बना के कंप्लीट करनी। जी देखिए फ्रेंड, हमने फोर्थ सिलाई कंप्लीट कर दी है। अब फिफ्थ सिलाई और सिक्स सिलाई में design बनेगा कैसे? जी देखिए, जो हमारा फर्स्ट फंदा है वो तो हमने स्लिप कर लिया और पीछे ही थ्रेड रखना है स्लिप करके। इनको अब उल्टा नहीं बुनना, सीधा बुनना है। तो हम इसमें से दो फंदे सीधे ले लेंगे। छह फंदों में से दो फंदों पे एक फंदे में से तीन फंदे निकाल लेंगे, थोड़े लूज, एक, फिर इसको घुमा के दो, दो फंदे बन गए। फिर इसको इधर से ही बुनेंगे तो तीन फंदे बन गए। फिर इस फंदे से भी तीन बनाएंगे, एक, ऊपर से घुमाया दो और तीन, तो तीन फंदे फिर बन गए। तो दो में से तीन बनाए, दो हमने सिंपल बुने हैं, एक एज स्टिच है, दो सिंपल, तीन बनाए, तीन बनाए, एक एक फंदे से। फिर आके इन दो उल्टे फंदों में दो सीधे बना दिए। नेक्स्ट फंदे हमारे सिक्स सीधे आएंगे, एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो छह फंदे हमारे सीधे आ गए। फिर आगे दो फंदे और सीधे बुनेंगे तो हमारे जहां से लेके बीच के टेन फंदे सीधे हो गए। अब इन दो को <clears throat> तीन बनाएंगे, एक घुमाया दो और तीन, फिर इसमें से एक, दो और तीन, फिर दो सीधे आएंगे और एक उल्टा आएगा। और हमारी ये पांचवी सिलाई है और बीस फंदों में design डल रहा है, सिक्स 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 अठारह और एक फर्स्ट उन्नीस और एक बीस। अब आते हैं इसकी बैक साइड में छठवीं सिलाई। सिक्स सिलाई में हमने क्या करना है, सीधा फंदा स्लिप किया और दो फंदे हमने उल्टे बुने। अब जो फंदे हमने तीन तीन बनाए हैं उनको हमने तीनों को स्लिप करना है, बुनना नहीं है। फिर तीनों को स्लिप करना है, बुनना नहीं है। फिर इस फंदे को आराम से ऐसे बुनना है। तो ये बीच के हम टेन फंदे उल्टे बुनेंगे, दो बुन लिए हैं, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस। अब ये तो तीन फंदे स्लिप कर लिए, फिर हमने तीन फंदे स्लिप कर लिए और दो फंदे लास्ट में हमने बुन लिए, तीनों ही बुन लिए उल्टे, है ना। अब फिर आते हैं सीधी साइड, तो छह सिलाई कंप्लीट होगी। अब सातवीं और आठवीं में हमने इन फंदों की डायरेक्शन चेंज करनी है, तो कैसे, एक फंदा सीधा स्लिप करेंगे। अब स्लिप करने के बाद हम ये जो फ्रंट के दो फंदे हैं इन तीन में से हम चेंज करेंगे, क्रॉस करेंगे। इन दो फंदों को सिंपल ऐसे ले लेंगे और इन तीन फंदों को ऐसे पकड़ लेंगे और इधर रखेंगे और इन तीन फंदों को, तीन फंदों का हम एक करेंगे। कर दिया। अब बीच के दो फंदे हम सीधे बुनेंगे और जहां पे इन तीन फंदों को पीछे लाएंगे इन दो के साथ, तो हम क्या करेंगे, दो को ऐसे पकड़ लेंगे और इनको पीछे ले जाएंगे ऐसे। तो इन दो को भी हम बारी बारी से बुन लेंगे। तो चार फंदे बीच में आ गए। अब जो ये इधर लेके गए हैं ना फंदा, इसको पीछे को ऐसे पीछे को बुनेंगे तो ये design हमारा कंप्लीट हो जाएगा। ऐसे ऐसे बुनना है। आगे फिर हमने सिक्स फंदे सीधे बुनने हैं और हमने फिर जहां पे क्रॉस करना है ऐसे फंदे उतारे, दो को पकड़ लिया ऐसे पिछली बैक साइड से और इनको आगे के फंदों में, और इन तीन फंदों को हमने फिर सीधा बुनना है ऐसे, और दो फंदे बीच के सीधे बुनने हैं और इन दो फंदों को पीछे से पकड़ना है और इनको आगे लाना है, ऐसे क्रॉस हमने करना है और फिर इनको सीधा ही बुनना है। और ये लास्ट वाले जो तीन फंदे हैं इधर को जाने हैं, इनको बैक साइड से बुनना है और इसको सीधा बुन देना है। और हमारे ये देखिए design कवर हो गया है। अब आठवीं सिलाई है और आठवीं सिलाई में हमने पूरी सिलाई उल्टी बुनते हुए कंप्लीट कर लेनी है। ये देखिए हमने आठवीं सिलाई कंप्लीट कर ली है। अब देखिए design हमारा कवर हो गया है। अब हमने डायरेक्शन ही चेंज करनी है। ये design जहां लाना है और जहां ये design बाहर आ जाएगा, ये design बाहर कैसे, वो हम आपको एक बार बताते हैं। जैसे स्लिप किया फंदा है ना फर्स्ट वाला, और जहां पे हमने सिक्स फंदे सीधे ही बनाकर बुनने हैं, इनको सीधा रखना है। और जो हमारे बीच के सिक्स फंदे हैं इनको हमने उल्टा बुनना है और इनको हमने सीधा बुनना है। सिक्स फंदों को दो, तीन, चार, पांच, छह और लास्ट वाला उल्टा बुने या सीधा बुने। ये देखिए ऐसे ये वाला design जहां पे आ गया। अब हमारी ये फर्स्ट सिलाई है। सेकंड सिलाई हम इसमें फिर, क्योंकि आठ सिलाई बनानी है तो सेकंड सेम बनेगी, तो हम ऐसी फोर सिलाई कंप्लीट करेंगे।
ये देखिए फ्रेंड, हमारी डायरेक्शन चेंज हो चुकी है। जैसे दो सिलाई हमने बनाई, दो और बना के कंप्लीट करें। ये देखिए फ्रेंड, हमारी ये फिर फोर सिलाई ये वाली कंप्लीट हो गई है। इसके ऊपर हमने फिर वैसे ही design डालना है। सिक्स फंदों में दो बुन लेंगे सीधे, दो इधर सीधे, बीच में एक का तीन, एक का तीन करेंगे तो बहुत सुंदर सा design बन के आएगा। तो हम सेम ही बुनेंगे, दो तीन चार पाँच छः और फर्स्ट वाले सात, एक एज स्टिच, सिक्स फंदे सीधे। अब जहां पे हमने design डालना है तो हम दो ये बुनेंगे, दो ये, तो सीधे बुन लेंगे। और जहां पे हम फिर design को बनाएंगे, एक में से तीन फंदे निकाल ले, फिर एक में से तीन फंदे निकाल ले, दो और तीन, तीन तीन फंदे हो गए। दो फंदे हमने सिंपल बुने और आगे के सिक्स फंदे भी सिंपल बुने। तो हमारी आठ सिलाई फिर हाँ स्टार्ट हो गई है, मतलब ये हमारी थर्ड सिलाई बनी है, दो चार पाँच, हाँ पांचवी सिलाई बनी है। अब सिक्स सिलाई में फिर हमने पूरा उल्टा बुनना है, लेकिन जो हमने तीन तीन फंदे निकाले हैं उसको हमने स्लिप करना है, ऐसे इसको स्लिप करना है तीनों को, फिर आगे भी स्लिप करना है और फिर हमने सिक्स फंदे बुनने हैं जो हमारे उल्टे हैं और साथ में दो फंदे जे वाले। तो ऐसे हमने कंप्लीट कर लेना है। अब हमने इस design की डायरेक्शन चेंज करनी है तो कैसे करेंगे वो आपने जहां देखा है जहां भी देख लीजिए। तो जो फंदे जैसे दिखते हैं पहले बुन लिए, सिक्स फंदे हम सीधे बुनेंगे। अब हम डायरेक्शन चेंज करेंगे, जहां पे हाथ रखेंगे और इन तीन फंदों को ऐसे एज स्टिच ही ले लेंगे। अगर आप एक क्रॉस करने वाली वीडियो केबल की देखना चाहते हैं तो हमने jassi knitting में tips एंड ट्रिक में बहुत अच्छे से बता रखा है कैसे पकड़ना है, कैसे चेंज करने हैं, तो वहां आप देख सकते हैं tips एंड ट्रिक में। और इसको फिर हमने ऐसे ऐसे करके सीधा बुनना है, दो फंदे सीधे बुनने हैं बीच के। फिर हमने जहां पे ये दो फंदे पहले ही ले लेने हैं पीछे से और इन तीन को आगे लाते हुए बारी बारी से तीनों को बुनना है, बट इसको हमने पीछे को बुनना है, तभी ये फ्लावर बन के आएगा ऐसे।
और फिर आगे सीधा ही बुनना है, जो हमारे फंदे सीधे दिख रहे हैं उसको, और एक लास्ट वाला उल्टा और ऐसे आ जाएगा। अब आठवीं सिलाई हमने बिल्कुल जो फंदे हैं बराबर उल्टी उल्टी सिलाई बनाकर कंप्लीट करनी है। इसीलिए हम कहते हैं कि बिगिनर इसको बड़ी आसानी से बनाएंगे। बस जो क्रॉस करने का है वो तीन फंदे गिरने नहीं चाहिए जब क्रॉस करते हैं, तो उसको ध्यान से आपने बनाना है। अगर नहीं बनता दो सिलाई में तो एक थर्ड सिलाई इस्तेमाल कर सकते हैं, तीन फंदे वहां उतार के फिर क्रॉस कर सकते हैं। तो ये देखिए कितना सुंदर design बना है। इसी तरीके से अब ये वाला design इधर आ जाएगा। तो हम जहाँ सिक्स फंदे उल्टे बुनेंगे और सिक्स सीधे बुनेंगे, जैसे ये फर्स्ट वाला बुना था तो ऐसे ही हमने आठ आठ सिलाई का design बनाते हुए आगे आगे बढ़ते जाना है। तो हमने इसके लिए एक और भी design बना रखा है आपको दिखाने के लिए। ये देखिए कितना सुंदर बना है, जैसा ये design बना है वैसा ही हमने और बना दिया है। तो अगर आप इस design को देखना चाहते हैं तो jassi knitting को आप जरूर देखिए। आई Bell Icon को प्रेस कीजिए तो आपको पूरे नोटिफिकेशन मिलेंगे कि ये design कैसे बना है। तो आप jassi knitting को ओपन कीजिए और जब वीडियो बनाइए, अपनी वीडियो को देखते हुए sweater बनाइए। sweater बनाते हुए अपने व्यू हमारे साथ जरूर शेयर करना। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी अच्छे प्रोजेक्ट के साथ। तो तब तक खुश रहें, आबाद रहें। Bye bye.